महीने वो चेकअप के लिए आ रहा है, नहीं आ रहा है ना, वो सारे कॉन्ट्रैक्ट में वो लिखेगा ही नहीं। यहाँ पे जो Solar PANEL बना ही नहीं रहे हैं, अपना सिर्फ ब्रांड चिपका कर Solar PANEL बेच रहे हैं, उन सारे COMPANY. नमस्कार, स्वागत है एक और नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में जी हां, जैसा कि आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा, EXPOSED PANEL COMPANY करने वाला हूं। और इसमें जो तीन कैटेगरी का एक्सपोज होने वाला है ना, ये यदि आपने नहीं देखा और वीडियो के लास्ट तक आपने नहीं देखा तो आपके साथ बहुत बड़ा फ्रॉड होगा। जी हां, बहुत बड़ा फ्रॉड होगा, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। और ये जो है ना, ये वीडियो के थ्रू बहुत सारे लोग नाराज होंगे जो इस तरह के फ्रॉड करते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा फायदा किसका होगा? आम पब्लिक का होगा। जी हाँ, आम जनता का होगा जो अपने घरों में Solar PANEL system लगाना चाहते हैं या जेन्युइन तरीके से सोलर बिजनेस में आना चाहते हैं। तो उसके लिए ये मैं वीडियो बना रहा हूं, बहुत सारा जोखिम लेकर मैं ये वीडियो बना रहा हूं। तो वीडियो को पहले से लाइक कर दीजिए, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आरंभ करते हैं। तो देखिए, ये जो वीडियो है ना, इसके थ्रू तीन जो बड़े फ्रॉड और धड़ल्ले से चल रहा है, इसके ऊपर आपको जानना पड़ेगा, आपको समझना पड़ेगा, क्योंकि इस तरह के फ्रॉड होने पे ना लोगों के साथ डबल धोखाधड़ी होता है। जी हाँ, डबल धोखाधड़ी होता है। तो जैसा कि आपने पहले सुन लिया, पहला कौन सा फ्रॉड हो रहा है आपको बताना चाहूंगा, ईपीसी COMPANY का फ्रॉड चल रहा है। जी हाँ, पहला जो फ्रॉड चल रहा है ना, ईपीसी COMPANY का चल रहा है। और देखिए, ये उस तरह की ईपीसी COMPANY है, और मैं यहां से गवर्नमेंट से भी अपील करना चाहूंगा जी के, और इवन की देखिए अभी वोटिंग का सीजन भी चल रहा है, तो आपके यहां पे जो कैंडिडेट आए ना, उनसे ये चीजें कंप्लेन भी करो आप, ठीक है। मेरा रिक्वेस्ट है आप सब भी कंप्लेन करो। और हो क्या रहा है वो मैं आपको क्लियरली बता रहा हूं। ईपीसी ना जो कोई एक किलोवाट, दो किलोवाट, तीन किलोवाट का कोटेशन मांग रहे हैं, ठीक है, और खास करके जो वो एम्पैनल्ड वेंडर है, एम्पैनल्ड ईपीसी कॉन्ट्रैक्टर है, वो ना भर भर के कोटेशन कितना का दे रहे हैं पता है आपको? एक लाख रुपए पर किलोवाट का प्राइस दे रहे हैं, दो लाख रुपए पर किलोवाट का प्राइस दे रहे हैं। इस तरीके का कोट वो कस्टमर को दे रहे हैं। और ये एक तरह से डायरेक्ट लूटिंग है, ठीक है, और ये एक तरह से भ्रष्टाचार है भैया। यदि Solar PANEL system का रेट इतना डिक्रीज हुआ है और इस तरीके से प्रधानमंत्री नेशनल लेवल पे इस तरह के कैंपेन को रन कर रही है, तो उसमें क्या करेंगे? सब्सिडी जरूर मिल रहा है, लेकिन सब्सिडी के अलावा भी तुम उतना पैसा बनाना चाहोगे, लाख लाख रुपए पर किलोवाट का कॉस्ट दोगे, तो ये तरह एक तरह का फ्रॉड में आएगा, एक तरह का भ्रष्टाचार होगा, और इस तरह का भ्रष्टाचार आपको स्वीकार नहीं करना है, ठीक है, ये इस तरह का भ्रष्टाचार स्वीकार नहीं करना है। और इसीलिए देखिए, मैं आरंभ जो प्रोग्राम चला रहा हूं, इसमें क्या कर रहा हूं, जेन्युइन लोगों को इस इंडस्ट्री में ला रहा हूं और उसके थ्रू Solar PANEL system आपके घरों में लगा रहा हूं। तो ये देखिए, ये बहुत बड़ा नेक्सस चल रहा है, उस नेक्सस को तोड़ना है, और ये नेक्सस तभी टूटेगा जब सब लोग हम मिलकर प्रयास करेंगे। मैं कितना बोलता रहूंगा, और मैं जो है बार बार वीडियो बनाकर आपको समझाया हूं, समझाया हूं, बताया हूं कि किस तरीके से Solar PANEL system का रेट का अवेयरनेस दिया हूं, ठीक है। तो वो एक तरह का प्रयास ही है, इससे मेरा कोई ज्यादा जो है ना भला नहीं हो रहा है, लेकिन पब्लिक का सबसे ज्यादा भला हो रहा है, इसलिए मैं इस तरह के वीडियो बनाता हूं। तो देखिए ईपीसी फ्रॉड से आपको बचना है। अभी के समय में जो जेन्युइन जानते हैं पोटेंशियल, देखो तरीका वही हो, है, हो सकता है, या तो किसी एक कस्टमर के घर पे Solar PANEL system लगाकर उसको चूसना है आपको, उसको गरीब बना देना है, उससे ज्यादा से ज्यादा पैसे ले लेना है, या आप ढेर सारे कस्टमर बनाकर कुछ कुछ पैसे प्रॉफिट का बनाकर अपने COMPANY को बड़ा कर सकते हो। जियो का फॉर्मूला आपको अपनाना चाहिए ना, जियो का फॉर्मूला अपनाओ ना, किस तरीके से फ्री में सिम बांटा और उसके बाद देखो कितना ज्यादा रेवेन्यू बना। तो Solar PANEL जब स्केल पे चल रहा है ना, तो ऐसे ईपीसी को बचना पड़ेगा, ऐसे ईपीसी से आपको भी बचना पड़ेगा। और जो जेन्युइन ईपीसी कॉन्ट्रैक्टर होगी ना, वो इस तरह के रेट तो आपको नहीं देने वाली है, ठीक है, नहीं देने वाली है। तो आप आम जनता को भी मैं यहां से बोलना चाहूंगा कि आप जब किसी एक कॉन्ट्रैक्टर पे डिपेंडेंट हो जाते हो ना, तो अब वो आपके साथ फ्रॉड करता है। और वो सर्विस के नाम पे क्या मांग रहा है, कौन सा सर्विस दे रहा है? आपके घर पे आके Solar PANEL की क्लीनिंग कर रहा है वो? नहीं कर रहा है ना। क्या आपके यहां पे हर महीने वो चेकअप के लिए आ रहा है? नहीं आ रहा है ना। वो सारे कॉन्ट्रैक्ट में वो लिखेगा ही नहीं, गारंटी के साथ बोल रहा हूं, नहीं लिखेगा ना क्लीनिंग की सर्विस देगा ना आपके यहां पे आके वो बार बार सर्विस देगा, लेकिन सर्विस के नाम पे आपको लूटेगा। वो चीजें वो चीजें नहीं होना चाहिए और उस चीज के खिलाफ मेरी लड़ाई है, ठीक है। और ये लड़ाई जो है ना आम लोगों के लिए है, आम पब्लिक के लिए है। तो इसमें मैं गलत हूं या सही हूं, फैसला आपको करना है। और यदि मैं सही हूं ना तो चैनल जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लो, और इसी तरह का एक्सपोज मैं करता रहता हूं, ठीक है। सेकेंड जो फ्रॉड चल रहा है ना, वो Solar PANEL का फ्रॉड चल रहा है। जी हाँ, Solar PANEL का फ्रॉड चल रहा है। आपको पता ही है Solar PANEL में जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है वो क्या है, एन टाइप टॉपकॉन टेक्नोलॉजी है। कौन सा टेक्नोलॉजी है? एन टाइप टॉपकॉन टेक्नोलॉजी है। यहां पे क्या किया जा रहा है, चार पांच तरीके का खेल खेला जा रहा है, ठीक है। और इससे आपको बचना है। हो क्या रहा है, पहले आपको पता था 540 वाट का मोनो हाफ का टेक्नोलॉजी थी जो कि पी टाइप टेक्नोलॉजी में आता है। उसमें क्या हो रहा था, अभी के समय में क्या चल रहा है, इसी टेक्नोलॉजी को एन टाइप टॉपकॉन टेक्नोलॉजी बताकर ना मार्केट में बेचा जा रहा है, और ये धड़ल्ले से हो रहा है। और इसीलिए मैं बोलता हूं कि यदि आपको इस Solar PANEL जेन्युइन लेना है ना, तो आपको बिल पे बात करना पड़ेगा, आपको डायरेक्टली डिस्ट्रीब्यूटर से बात करना पड़ेगा, आपको डायरेक्टली डिस्ट्रीब्यूटर से ही मंगाना पड़ेगा, ताकि आपके पास ना वो बिल रहे, ताकि आप उस Solar PANEL को वेरीफाई करा पाओ, ठीक है। एन टाइप टॉपकॉन टेक्नोलॉजी का बिल रहेगा तब ना आप वेरीफाई कराओगे। आपके Solar PANEL के पीछे वो थोड़े से बारकोड को चेंज करके उसकी वाटेज को हटा के आपको दे देगा तो वो एन टाइप टॉपकॉन टेक्नोलॉजी थोड़े ना हो जाएगी, नहीं होगी, बिल्कुल भी नहीं होगी। तो ये भी एक नंबर वन फ्रॉड चल रहा है Solar PANEL फ्रॉड में, ठीक है। सेकेंड जो फ्रॉड चल रहा है ना, सेकेंड हैंड PANEL का फ्रॉड चल रहा है, ठीक है। आपसे प्रोजेक्ट का तो पैसा जो लेगी ना, फर्स्ट हैंड का लेगी, ठीक है। COMPANY जो है फर्स्ट हैंड का पैसा लेगी, लेकिन आपके प्रोजेक्ट में सेकेंड हैंड Solar PANEL लगा देगी, तो वहां पे भी बिल का ज्यादा रोल आ जाता है। वहां पे भी आपको जेन्युइन बिल लेना है, Solar PANEL का ही बिल लेना है, और तब जाके आपको वारंटी प्रॉपरली आप COMPANY से वेरीफाई करा पाओगे। और जब तक ये वेरीफाई नहीं कराओगे ना, आपके साथ फ्रॉड हो जाएगा, ठीक है। ये इससे भी आपको बचना है, बिल्कुल बचना है। और देखिए ये जो PANEL है ना, ये एक दो साल के लिए थोड़े ना होता है, हाँ, पच्चीस से तीस सालों के लिए होता है। तो इस पे आपको अच्छे तरीके से ध्यान देना है, ठीक है। ऐसे ही किसी COMPANY से लेकर जो सेकेंड हैंड PANEL आपके यहाँ पे फर्स्ट हैंड बताकर बेच दे, आपके यहाँ पे लगा दे, इससे आपको बचना है। इससे डबल क्रॉस चेक करना है और तब जाकर ही अपना Solar PANEL लगाना है, ठीक है। थर्ड जो चल रहा है ना, वो बी ग्रेड का PANEL, ये प्रोजेक्ट में एक दो तो आपको ए ग्रेड का PANEL देंगे, टॉप ग्रेड का PANEL देंगे, और बीच बीच में क्या करेंगे, बी ग्रेड का PANEL लगा देंगे कॉस्ट कटिंग के लिए। तो इसको भी वेरीफाई करना है, इसका भी बिलिंग यदि आप लोगे ना प्रॉपर तरीके से, तो आपको ये प्रॉब्लम, ये सिनारियो आएगा ही नहीं। तो ये जो बी ग्रेड चिपका रहे हैं लोग और बी ग्रेड के ए ग्रेड PANEL के बीच में बी ग्रेड चिपका रहे हैं, इससे भी आपको बचना है। आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, अपने पूरे प्रोजेक्ट के पूरे PANEL के बारकोड को स्कैन करना पड़ेगा, आपको देखना पड़ेगा, और तब जाके ये जो फ्रॉड चल रहा है ना Solar PANEL का, इससे आप बच पाओगे, ठीक है। जो फोर्थ वन चल रहा है ना Solar PANEL में ही आपको बताना चाहूंगा, ये जो लो प्राइस PANEL बेच रहे हैं, ठीक है। अभी मार्केट में मैंने आपको पिछले मंथ में बताया था कि साढ़े सत्रह रुपए पर वाट तो एन टाइप टॉपकॉन टेक्नोलॉजी मिल जाती है, ठीक है, एन टाइप टॉपकॉन टेक्नोलॉजी मिल जाती है। लेकिन यहीं पे बहुत ऐसी COMPANY आएगी जो, जो मैंने रेट बताया ना आपको thirty five thousand, thirty six thousand या थर्टी सेवन थाउजेंड पर किलोवाट का cost all together solar panel system का, वो क्या बताएगी आपको, बीस पच्चीस हजार रुपए पर किलोवाट का कॉस्ट बता देगी, इवन कि तीस हजार का पर किलोवाट का कॉस्ट बता देगी, ठीक है। वो करते क्या है वो भी बता देता हूं कि ये जो रिजेक्टेड PANEL है ना, लो प्राइस, प्राइस वाला PANEL है ना, COMPANY से बहुत ज्यादा रिजेक्टेड PANEL है, उसके साथ वो अपना आपका Solar PANEL system लगा देते हैं और वहां पे वो आ, आप वेरीफाई भी नहीं करते हो। आपको तो सबसे ज्यादा सबसे कम प्राइस में आपको Solar PANEL system मिल गया, इसी खुशी में आप चेक ही नहीं करते हो, और जब चेक नहीं करते हो तो इस तरीके का फ्रॉड हो गया रहता है। तो यहां पे आपको बचना है। और सबसे जो लास्ट वाला है ना, ये यदि आप कर लिया ना, इसका वेरिफिकेशन जब आपने कर लिया ना, तो आपका Solar PANEL एक्चुअल मायने में 25 से 30 साल चलने वाला है, ये मैं दावे के साथ बोल रहा हूं, ठीक है। और ये जो लास्ट वाला है फेक PANEL मैन्युफैक्चरर, ठीक है, फेक PANEL मैन्युफैक्चरर, मैं रिपीट कर रहा हूं और रिपीट मैं जानबूझकर कर रहा हूं, फेक PANEL मैन्युफैक्चरर, ऐसे COMPANY का Solar PANEL लगाना है जो अपना Solar PANEL बनाती है भारतवर्ष में, ठीक है, अपना Solar PANEL बनाती है, और जो बनाती नहीं है वो सर्विस कहां से देगी, सोचने वाली बात है। और एक दो सालों के लिए तो Solar PANEL है नहीं, ठीक है, ये 25 से 30 सालों के लिए है। तो यहां पे जो Solar PANEL बना ही नहीं रहे हैं, अपना सिर्फ ब्रांड चिपका कर Solar PANEL बेच रहे हैं, उन सारे COMPANY के PANEL से आपको बचना है। जी हां, उन सारे Solar PANEL COMPANY से बचना है और क्रॉस चेक करना है। अभी मार्केट में ना एन टाइप टॉपकॉन आ गया, तो वो जो PANEL नहीं बनाने वाली COMPANY है वो ना अपना टॉप टेक्नोलॉजी बिना किसी टेक्नोलॉजी के टॉपकॉन टेक्नोलॉजी के नाम पे बेचना स्टार्ट कर दिए पहले से, ठीक है, पहले से, जबकि टेक्नोलॉजी यहां पे आई नहीं। तो ऐसे COMPANY से ना आपको डबल वेरीफाई करना है। और अभी के समय में उसके वेबसाइट पे जाइए ना, उसके मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स को चेक कीजिए ना, ठीक है, पता दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। और ज्यादा आपको दिक्कत परेशानी आती है ना, तो इसीलिए मैंने व्हाट्सएप नंबर छोड़ा हुआ है। आपको ज्यादा परेशानी हो रही है ना, व्हाट्सएप नंबर पे वेरीफाई करा लो कि इस पैन, इस COMPANY का Solar PANEL ले रहा हूं, ये एक्चुअल में मैन्युफैक्चरर है या नहीं है। और इसीलिए मैं बोलता हूं फेक PANEL मैन्युफैक्चरर से आपको बचना है, ठीक है। खाली सोशल मीडिया पे प्रमोशन करने से नहीं चलेगा भैया, उसके लिए प्लांट लगाना पड़ेगा, PANEL बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो PANEL जो COMPANY नहीं बनाती है ना, उससे आपको बचना है, ठीक है। ये मेरा स्ट्रांगली आपसे रिकमेंडेशन रहेगा कि इस तरह के COMPANY का Solar PANEL तो मत ही खरीदना, जी हाँ, मत खरीदना। और इस तरीके का Solar PANEL खरीद के ना आपके, आपका जी का जंजाल बन जाएगा, ठीक है। आप जो Solar PANEL में किसी तरह की कोई परेशानी आई ना, मेरे पास ढेरों मैसेज आते हैं, ठीक है, इस COMPANY का मैंने ले लिया, आ, तीन महीने पहले लिया और अभी Solar PANEL में प्रॉब्लम आ गया, वो COMPANY रिस्पॉन्स ही नहीं दे रही है, COMPANY का कोई रिस्पॉन्स ही नहीं है। तो इस तरीके का जो COMPANY है उससे आपको बचना है, बिल्कुल बचना है, और तब जाके ना आप एक अच्छा Solar PANEL system लगा पाओगे, ठीक है। मेरा मकसद ही है कि अच्छा Solar PANEL system आपके घर में लगे, और वो मैं तो लगवा के रहूंगा, ठीक है। इस तरह की अवेयरनेस देकर आपको तो अवेयर कर दूंगा ताकि आप अच्छा तरीके से Solar PANEL अपने घर में लगाओ, और ये आप खुद तो यूज करो, नेक्स्ट जनरेशन को भी यूज कराओ। और जो लास्ट का जो पिलर है ना फ्रॉड का, इसको भी आपको तोड़ना पड़ेगा। वो जो पिलर है ना ई करप्शन, company, e corruption company. और ई करप्शन मैं समझा ही देता हूं, ये जो साइबर क्राइम चल रहा है ना Solar PANEL में, जिस तरीके से आपको पहले आ, कई सारे वीडियो में मैंने बताया था पीएम कुसुम योजना में किस तरीके से लोगों के साथ फ्रॉड हो रहा है। सबसे पहले तो लोगों को पता ही नहीं कि कहां पे अप्लाई कर रहा है, ठीक है, और जब पता ही नहीं है तो फेक वेबसाइट पे वो जाते हैं। अभी हाल फिलहाल में मुझे हिमाचल के किसान का कॉल आया और उन्होंने सारा डॉक्यूमेंट्स दिखाया मुझे, ठीक है, सारा डॉक्यूमेंट्स दिखाया फ्रॉडस्टर का, जो कि fake fake Aadhaar card, fake PAN card, ठीक है, वो मैं लगा नहीं सकता क्योंकि कॉपीराइट आ जाता है यूट्यूब पे, और तब जाके ना वीडियो भी मेरा सप्रेस कर दिया जाएगा, तो मैं लगाऊंगा नहीं। लेकिन मेरे पास, ठीक है, कॉल आया उस उन, उस किसान के साथ ना, हिमाचल के किसान के साथ 6 लाख का फ्रॉड हुआ कुसुम योजना के नाम पे, ठीक है। तो आपको ये पता होना चाहिए ना कि आपको अप्लाई कैसे करना है। और कोई भी COMPANY जो आ, अप्लाई करती है, या इवन कि आपको पता है पीएम सूर्य घर योजना किस तरीके से अप्लाई होता है, pm suryaghar.gov.in पे जाके अप्लाई होता है। और इसके नाम से आप देखो तो ढेरों फेक वेबसाइट बन चुका है, pmsuryaghar.com, pmsuryaghar.co.in, इस तरीके का वेबसाइट फेक वेबसाइट है भैया। इस तरीके का वेबसाइट पे तो आपको जाना ही नहीं है। और इस तरीके के वेबसाइट से जब आप बचोगे ना, तब एक्चुअल में ई करप्शन COMPANY जो चल रही है ना अभी, उससे आप बच पाओगे। तो यहां पे आपको यह भी जानना है कि कहां पे आपको अप्लाई करना है, कहां पे नहीं करना है। इसी के लिए ना मैं वेबसाइट हाईलाइट कर देता हूं अपने। देखिए मेरे स्क्रीन पे तो शो ही हो रहा होगा, लेकिन डिस्क्रिप्शन में भी शो हो रहा होगा, तो जल्दबाजी में नहीं, पूरा इंफॉर्मेशन यदि कोई देखेगा तब तो फ्रॉड होने से बचेगा ना। तो इस तरीके के साइबर फ्रॉड ना, जो तीन मैंने पिलर बताया ना फ्रॉड के, ये तीन पिलर बहुत जबरदस्त तरीके से मार्केट में चल रहा है। और मुझे लगा कि इस तरीके का फ्रॉड से बचने के लिए ना एक तो सनसनीखेज वीडियो बनाना ही पड़ेगा, और इसीलिए इस वीडियो का नाम ना EXPOSED रखा है। इसमें ना तीनों तरह के एक्सपोज मैंने किया है और ये तीन लेवल पे एक्सपोज किया है। एक पहला लेवल किस पे किया भैया? ईपीसी पे किया। सेकेंड लेवल Solar PANEL पे जो EXPOSED होने वाली चीजें हैं उन्होंने उसके लिए मैंने बोला, ठीक है। और इसमें आप जब डबल ट्रिपल वेरीफाई करोगे ना, तब जाके आपका जो Solar PANEL system है नेक्स्ट लेवल का होगा, mark my word next level का होगा। और इसके बिना ना भैया फ्रॉड हो जाएगा, तो इससे आपको बचना है। और थर्ड लेवल पे जो ये साइबर फ्रॉड चल रहा है, इससे आपको बचना पड़ेगा। तो ये तीनों फ्रॉड से बचना है, और ये बचने के लिए ना खुद तो बचिए ही, साथ ही बहुत सारे लोगों को बचाइए। और इसीलिए इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। और इस तरह का वीडियो ना यहीं मिलता है, इसी चैनल पे मिलता है, तो इसीलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करो, ढेर सारा लाइक दो, प्यार दो, और इस तरह के मैसेज को नेक्स्ट लेवल पे पहुंचाओ। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है।
वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत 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 धन्यवाद। जय हिंद।